बात करें अगर टू व्हीलर्स कंपनी की तो आपके जहन में सबसे पहले क्या आता है? BMW, हार्ले डेविडसन और जापानीज ब्रांड जैसे यामाहा, सुजुकी, कावासाकी और होंडा, क्योंकि होंडा अकेले ही पूरे मार्केट पर 29.4 परसेंट मार्केट शेयर के साथ बैठी हुई है। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री और कॉपी करने की बात करें तो china भी कहाँ पीछे रहने वाला है। टू व्हीलर्स मार्केट में लगभग 200 chinese कंपनियां हैं और टू व्हीलर्स मार्केट में bharat का नाम ना हो ऐसा हो नहीं सकता। bharat में छह बड़ी टू व्हीलर्स कंपनियां हैं। 2023 के टॉप बाइक ब्रांड्स का रेवेन्यू देखें तो नंबर वन होंडा और सेकंड पर हार्ले डेविडसन है, लेकिन टॉप 10 में पांच ब्रांड्स bharat के ही हैं और 200 chinese कंपनियों के बावजूद एक भी टॉप 10 के लिस्ट में नहीं है। Indian brands two wheelers की डिमांड पूरे वर्ल्ड में बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है। ब्रांड इतनी तेज़ी से बढ़ने की वजह इनके अफोर्डेबिलिटी, रिलायबिलिटी, टेक्नोलॉजी और बेहतरीन इंजीनियरिंग है। bharat में 75 परसेंट शेयर Indian मैन्युफैक्चरर के हाथों में है, जिसमें 100 सीसी से 150 सीसी के bikes और स्कूटर सबसे ज़्यादा बिकते हैं और इन्हीं सब डिमांड्स को नेशनल और इंटरनेशनल ब्रांड्स पूरा करती हैं। Indian मैन्युफैक्चरर को काफ़ी ज़्यादा मेहनत और स्ट्रेटजीज लगानी पड़ती हैं बायर्स की डिमांड्स को पूरा करने के लिए। Indian मैन्युफैक्चरर हर कैटेगरीज के हिसाब से bikes को मैन्युफैक्चरिंग करती है और इसी मोटरसाइकिल की डाइवर्सिफिकेशन की वजह से Indian ब्रांड्स को यूनिक पोजीशन मिलती है। Indian मैन्युफैक्चरर्स india में ही नहीं बल्कि इनको भारी मात्रा में एक्सपोर्ट भी करती है। hero मोटोकॉर्प 70 देशों में एक्सपोर्ट करते हैं, TVS 60 देशों में और Bajaj 70 देशों में। Bajaj का 50 परसेंट रेवेन्यू सिर्फ एक्सपोर्ट से आता है। बात करें Africa continent की तो वहाँ पर 200 से ज़्यादा chinese कंपनियां थीं, लेकिन Bajaj और TVS ने अपने कुछ मॉडल लॉन्च करके 200 में से 160 कंपनियों को बंद करवा दिया और जैसे तैसे 40 कंपनी ही वहाँ बची हुई हैं। आज पूरे Africa continent में सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक Bajaj boxer बन चुकी है और सभी chinese और जापानीज़ कंपनी को जड़ से उखाड़ दिया है। Africa जैसे continent में गरीबी की वजह से लोग सस्ती और रिलायबल bikes को लेना पसंद करते हैं। china की बाइक सस्ती तो होती हैं पर रिलायबल नहीं। और सबसे बड़ा डिसएडवांटेज जो कि china से bikes इंपोर्ट करके इस बाइक को लोकल मार्केट में असेंबल कराना पड़ता था, वहाँ पर chinese bikes के सर्विस सेंटर ना होने की वजह से उनको लोकल मैकेनिक से ही सर्विस करानी पड़ती थी। और chinese प्रोडक्ट्स की क्वालिटी तो आप सभी जानते ही होंगे, चली तो चांद तक नहीं तो रात तक। दूसरी तरफ उनके पास सिर्फ एक ही चारा बचता था, होंडा, जिसकी कीमत chinese बाइक से काफ़ी ज़्यादा थी, पर Africa में गरीबी के कारण ज़्यादा लोग उसे अफोर्ड नहीं कर पाते थे। इसे देखते हुए Bajaj और TVS को पैर जमाने का मौका मिला। Bajaj ने वहां पर अपनी पहली बाइक boxer 150 को लॉन्च किया। वहां पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक बन गई।
boxer Chinese बाइक से थोड़ा महंगी पर जापानीज से कम प्राइस में मिल जाती थी और जापानीज बाइक जितनी ही रिलायबल रहती थी। वहाँ पर पर कैपिटा इनकम कम होने की वजह से लोग सेकेंड हैंड bikes लेना ज़्यादा पसंद करते थे। boxer के सेकेंड हैंड मार्केट में काफ़ी ज़्यादा वैल्यू थी। इसको कई हज़ारों किलोमीटर चलाने के बाद भी इसका कुछ नहीं होता था। इंजीनियर्स ने इसको वहाँ के रास्ते के हिसाब से डिज़ाइन किया था। इस बाइक में 150 सीसी इंजन लगाया गया था, जिससे कि लोग इसको कई सारे काम में भी ले सकते थे और ओवरलोड को भी आराम से झेल सकती थी। Bajaj के अलावा TVS ने भी वहाँ पर अपनी बाइक TVS स्टार सिटी को लॉन्च किया। ये दोनों bikes मजबूती, माइलेज और अच्छे सर्विस सपोर्ट के साथ वहाँ की किंग बन गई। Africa में ही नहीं बल्कि Indonesia, Colombia, Vietnam, Nigeria, Mexican जैसे देशों में भी बहुत ही सेंसिबल चॉइस बन जाती है, जिसके कारण भारतीय two wheelers companies पूरी दुनिया में अपना परचम लहराती जा रही है। तो कमेंट करके बताइए, क्या Indian brands world market में होंडा की लेगेसी को ख़त्म कर पाएगा? अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद।